हेलो फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स आपके घर में डॉग होते हैं, जैसा कि हमको पता है कि हम एक पेट पेरेंट हैं, तो हमारे घर में डॉग हैं, हमारे घर में pets अवेलेबल हैं। अगर आपके pets ने आपको स्क्रैच कर दिया है, यानी आपकी स्किन के ऊपर स्क्रैच कर दिया है, जिसके अंदर आपको ये नजर आ रहा है कि कोई Bleeding तो उसमें है ही नहीं, ना ही ऐसा कोई डीप वुंड आपको नजर आ रहा है कि एक अच्छा एक गहरा घाव नजर आ रहा है, तो मेरे प्यारे दोस्तों आपके माइंड के अंदर क्वेश्चन ये रहता है कि मैं वैक्सीनेशन के लिए जाऊं या नहीं जाऊं। तो ये एक बड़ा एक डाउट है और एक कॉमन एक डाउट है जो सभी ओनर के लिए इंपॉर्टेंट है। तो आज मैं इस वीडियो के अंदर आपके सभी डाउट्स क्लियर करने वाला हूं, तो प्लीज आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना और ऑब्जर्व करना जो भी पॉइंट मैं आपको बताऊंगा। एक रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हो तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर देना, बिकॉज हम dogs और कैट से रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के ऊपर videos लाते रहते हैं। और भाई आज की वीडियो तो आपकी सेफ्टी के लिए है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, हम dog bite की अगर बात कर रहे हैं तो dog bite दो टाइप की हो सकती है। देखो मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आपके पास एक डोमेस्टिक एक डॉग है तो डोमेस्टिक डॉग भी आपको बाइट कर सकता है, या अगर कोई स्ट्रीट डॉग है, कोई आवारा कोई कुत्ता है, अगर वो बाइट कर ले तो वो भी एक dog bite ही माना जाता है। अगर dog bite करता है तो वो दो तरह से बाइट कर सकता है, यानी अगर उसने बाइट किया है बहुत ज्यादा ही गहरा तो वो क्रिएट करेगा डीप वुंड को, यानी गहरे घाव को। अगर उसने सुपरफिशियली आपको स्क्रैचेस डाल दिए हैं, यानी स्किन के ऊपर छोटे-छोटे स्क्रैचेस डाल दिए हैं जिसमें आपको ये नजर नहीं आ रहा कि भाई कोई Bleeding है ही नहीं, तो हमको इन दोनों केसेस के अंदर वैक्सीनेशन लेनी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए। तो मेरे प्यारे दोस्तों, अगर मैं बात करता हूं डीप वुंड की, तो डीप वुंड के अंदर आपको क्या देखने को मिलेगा, घाव काफी ज्यादा गहरा हो जाएगा, वहां से आपको यह नजर आएगा कि Bleeding आ रही है, और आपको यह भी नजर आएगा कि इंटरनल स्किन नजर आ रही है, यानी अंदर से आप जब उसको देखोगे तो आपको व्हाइटिश पार्ट नजर आएगा स्किन का, और साथ में रेडिश पार्ट भी नजर आ सकता है। और साथ में जहां पे बाइट किया है डॉग ने वहां पे ब्लिस्टर्स डेवलप होने स्टार्ट हो जाएंगे, यानी स्किन काफी ज्यादा खिंची खिंची आपको वहां की नजर आएगी, एक रिंकल्स टाइप के वहां पे पड़ जाएंगे। आपको यह भी नजर आएगा वहां से जो पस है ना वो आ रही है, वो लिक्विड फॉर्म में भी हो सकती है, थोड़ा सा जो हम बोलते हैं ना एक म्यूकस टाइप की फॉर्म वो भी हो सकती है। तो आप प्लीज इस चीज को जरूर देख लेना, क्योंकि ये डीप वुंड के आपको सिम्टम्स देखने को मिलते हैं। साथ में वो जो पार्ट है जहां पे बाइट किया है वहां पे स्वेलिंग हो जाएगी, और साथ ही साथ में मेरे प्यारे दोस्तों जहां पे स्वेलिंग हुई है वहां पे रेडिश जो पार्ट है स्किन का वो भी आपको शो होगा, जो कि काफी ज्यादा गहरा होगा। और मेरे प्यारे दोस्तों अगर डीप वुंड है तो एक्सेसिव Bleeding तो आपको देखने को मिलती ही मिलती है। तो डीप वुंड के अंदर इस केस के अंदर आपको वैक्सीनेशन लेना मस्ट है भाई। अगर dog bite कर ले, डीप वुंड हो गया तो वैक्सीनेशन जरूर लेनी पड़ेगी। अब मैं बात करता हूं सुपरफिशियली वुंड की। हम इसको सुपरफिशियली वुंड नहीं बोल सकते, हम सुपरफिशियली माइनर स्क्रैचेस बोल सकते हैं कि डॉग ने माइनर स्क्रैच डाल दिए हैं, या आपको ऐसा लग रहा है कि जो स्किन है वो थोड़ी सी क्रैक हो गई है, कट गई है, फट गई है, टीयर हो चुकी है, या आपको ये नजर आ रहा है कि स्क्रैच होने की वजह से वहां पर रेड मार्क्स हो गए हैं, तो इस सिचुएशन के अंदर इस माइनर से स्क्रैच के लिए आपको वैक्सीनेशन लेनी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए। इसका आंसर रहेगा मेरे प्यारे दोस्तों, चाहे डॉग आपको स्क्रैच करे या dog bite हो या वो डीप बाइट हो जहां से Bleeding आ रही है, तो दोनों के अंदर वैक्सीनेशन लेना मस्ट है, वैक्सीनेशन आपको लेनी ही पड़ेगी। क्यों लेनी पड़ेगी ये देख लो। अब मेरे प्यारे दोस्तों, आपके डॉग ने आपको स्क्रैच किया, स्क्रैच के बाद स्क्रैच कहां पे करेगा? स्किन के ऊपर करेगा। स्किन के ऊपर जैसे ही उसने स्क्रैच किया तो जो डर्मिस जो लेयर होती है ना, वो जो वायरस है वहां से पास होता हुआ नर्व्स के अंदर पहुंच जाता है। जो हमारी स्किन में जो नर्व्स जो पाई जाती है वहां तक पहुंच जाता है। और अगर नर्व तक पहुंच गया वो वायरस तो मेरे प्यारे दोस्तों रेबीज होने की पॉसिबिलिटीज 100% हो जाती है। अगर Dog Scratch करें या किसी भी तरह का dog bite हो तो वैक्सीनेशन लेना बहुत ही ज्यादा जरूरी है आपके लिए। आई थिंक आपका ये डाउट क्लियर हो गया होगा। लेकिन अब हम बात करेंगे फर्स्ट एड की। फर्स्ट एड मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आपका डॉग आपको काट ले, स्क्रैच कर ले या डीप वुंड कर दे तो आपको क्या-क्या करना चाहिए। सबसे पहले तो आपको उस घाव को क्लीन करना चाहिए, यानी चलते पानी के अंदर कोई टैप हो वहां पे आप लगा दीजिए। ठंडा पानी का इस्तेमाल भी कर सकते हो, लेकिन मैं प्रेफर करूंगा वार्म वाटर को। अगर आप वार्म वाटर से इस्तेमाल करोगे तो बहुत ज्यादा बेटर रहेगा। लेकिन कई बार क्या होता है, वार्म वाटर को जब हम यूज करते हैं तो काफी ज्यादा इरिटेशन होती है, तो आप वार्म वाटर अवॉइड कर देना। ल्यूकवार्म वाटर का इस्तेमाल कर सकते हो या थोड़ा ठंडा पानी का भी इस्तेमाल कर सकते हो। आपको पांच मिनट तक उसको साफ करना है। अगर आपके पास सोप अवेलेबल है तो आप उस सोप का इस्तेमाल कीजिए। देखो, डेटोल या सेवलॉन का इस्तेमाल मत करना, वो इरिटेशन कोज कर सकते हैं। नॉर्मल जो सोप होती है ना, जो आप जिससे आप नहाते हो, आपको उससे वुंड को क्लीन कर लेना है और कम से कम पांच मिनट तक उसको अच्छे से क्लीन करना है। आपको स्क्रबिंग नहीं करनी है वहां पे, कहीं उसको घाव से पकड़ के बिल्कुल ही स्क्रब करना स्टार्ट कर दो, नहीं, काफी ज्यादा जो घाव है ना इंटरप्टेड हो जाएगा, प्रॉब्लम हो जाएगी, इन्फेक्शन जो सेकेंडरी जो इन्फेक्शन होते हैं वो बढ़ जाएंगे। आपको नॉर्मली हल्के हल्के हाथ से उसको साफ करना है। सेकंड नंबर पे अगर एक्सेसिव Bleeding हो रही है, आपको एक साफ एक गोज लेनी है। अगर आपके पास एक पट्टी अवेलेबल है तो आप उसकी एक गोज बना के उस पर लगा दीजिए और अच्छे से आपको पट्टी कर देनी है, यानी ड्रेसिंग कर देनी है। अगर वो अवेलेबल नहीं है तो कोई क्लीन कपड़ा लेना है आपको, अच्छा सा कोई सूती कपड़ा ले लेना, उससे उसको अच्छे से बांध लेना है और इमीडिएटली अपने नियर बाय वेटनरी डॉक्टर के पास जाना है और आपको वो घाव दिखा के ऑब्जर्वेशन लेके जो वैक्सीनेशन होती है, पहले टेटनस का एक इंजेक्शन लगता है, बाकी जो रेबीज की जो डोज दी जाती है, जो भी पांच डोज होती है या जब हम बोल सकते हैं पांच शॉट्स होती हैं, तो आपको वो कंप्लीट करवा लेना है, ठीक है। तीन नहीं करवाने, आपको कंप्लीट ही करवानी है। और मेरे प्यारे दोस्तों, उसके बाद में आपके जो डॉक्टर होते हैं आपको ये बोलते हैं कि आपको घाव के ऊपर जो पोविडीन आयोडीन होता है, यानी जो बीटाडीन होता है, उसको अप्लाई करना है और आपको डेली टू डेली जो ड्रेसिंग करती रहनी है। यानी अगर आपने आज मॉर्निंग में ड्रेसिंग की है तो आप नेक्स्ट मॉर्निंग को एक नई ड्रेसिंग कीजिए ताकि घाव अच्छे से भर जाए। और मेरे प्यारे दोस्तों, साथ में आपको अपने वेटनरी, वेटनरी सॉरी नहीं, बेसिकली जो आपके जो डॉक्टर हैं उनके Contact में जरूर रहना है। अगर कोई घाव बढ़ जाता है या किसी तरह का वो नीला पड़ जाता है तो प्लीज आप अपने डॉक्टर की सलाह जरूर लीजिए ताकि आपका अच्छे से इलाज हो सके। तो ये आपको करना है जब आपका कोई भी dog bite कर ले आपको, भले ही वो स्ट्रीट डॉग ही क्यों ना हो या वो आपका एक डोमेस्टिक डॉग ही क्यों ना हो। तो प्रिवेंशन करना बहुत ज्यादा जरूरी है। हाथ पे हाथ रख के मत बैठे रहना कि मुझे तो कुछ होगा ही नहीं, रेबीज तो बहुत सालों बाद रिएक्ट करता है। आपके बॉडी के अंदर सिम्टम्स जरूर नजर आ सकते हैं अगर रेबीज है।
और स्पेशली एक बात बता दूं, आप किसी भी डॉग के ऊपर ट्रस्ट मत कीजिए कि इसको रेबीज है या नहीं है। बेसिकली साइंस ऐसा बोलती है, जो रैबिड जो डॉग होता है, यानी जिसके अंदर रेबीज ऑलरेडी अवेलेबल होता है, उसी के अगेंस्ट ही आपको वैक्सीनेशन लेनी चाहिए। लेकिन आपके आपके आप, आप तो सोचते हो कि यार मेरे जो घर में जो डॉग है ना, मैंने तो उसको वैक्सीनेशन करवाई हुई है रेबीज की, तो मुझे तो कुछ होगा ही नहीं, मैं भी सेफ हूँ, मेरा डॉग भी सेफ है। मेरे प्यारे दोस्तों, आपका डॉग सेफ है उस वैक्सीन से, आप सेफ नहीं हो। आपको शॉट्स लेनी पड़ेगी अगर dog bite कर देता है। तो प्लीज आप ध्यान रखिए कि dog bite ना कर पाए, ज़्यादातर स्क्रैचेस ना डाल पाए आपके ऊपर। आप उसको अच्छे से ट्रेन कीजिए और जल्दी से जल्दी जो भी आपको डॉक्टर मिलता है, जो भी आपके नियर बाय में कोई भी डिस्पेंसरी अवेलेबल है या हॉस्पिटल है, तो इमीडिएटली जाना है वहां पे, treatment करवाना है, dog bite का आपका सॉल्यूशन हो जाएगा, आप बच सकते हो। तो मैं आशा करूंगा आज की जो हमने आपको नॉलेज दी है आपके लिए बेनिफिशियल रही होगी। अगर आपको एक परसेंट भी अच्छी लगी है, आपको ये लगा है कि अच्छा हमारा एफर्ट है, तो प्लीज आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना और इस वीडियो को शेयर जरूर करना ताकि सबकी हेल्प हो। Thank you so much for watching this and please do like, subscribe, comment and share. Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।